एक युवक को मात्र इसलिए मारा गय कि उसने घराने के लिए छुट्टी की मांग की थी बताय जा रहा है कि नई सडखनिवासी पपुसवानी ग्वालियर में गुड्डू यादब नाम के एक व्यक्ति के यहां काम करता था पपु उक्तव्यक्ति के यहां तकरीवन 8-10 साल से काम कर रहा है जब उसने घराने के लिए छुट्टी और पैसे की मांग की तो घर की मालकी ने बांकी के नोक्रों से दर्वाजा बंद करवा कर पपु की जमकर पिटाई करवा दी आलम यह के पपु के चेहरे और शरीर पर चोट के निशान गटना के की तकरीवन 8 दिन बाद भी साब नजर आ रहे हैं पपु जैंसे तेंसे गौलियर से भाग कर गुना तो आ गया लेकिन दर-दर की ठोकरे खाने के बाद भी पुलिस ने उसकी एक न सुनी जिसके बाद उसने पुलिस अदिक्षक के समक्ष जाकर गोहर लगाई जिसके बाद कल देड़ शाम पपु को जिलाचे के साले में भरती कराकर उसका मेडिकल कराए गया लेकिन उसके बावजुद भी अभी तक पपु का इलाज शुरू नहीं किया गया है आप बधायण ञाम करता हम लसे कहने हैं ग्यातर इसकी तो फटा बोल दिया थैंक जब जाने का बोला जाने लग्रादते कहा किन कहां काम करते थैं कि मैं इस फर्फिटी क्या कारण रहा क्यों मारा कि कारण तो बहुत पता नहीं मैं तो गुना आने के लिए मजूर ता मेरी मां को देखो आख कि उन्सी की तब एक खरा गें क्या बोले वो पैसा वैसा दिया कि नहीं नहीं पैसा तो दिया लगन भईया मार ने कुछने के बाट क्या नाम अपका अच्छा कितना रोक लिया एक मेने के दिये मतलब की 10,000 रुपर दिये और्पा की आट एक जिन कती है